क्रिस्त में मेरे प्रिय भाई और बहनों, अगर कोई प्रभु यीशु के साथ जीवन बिताते हुए स्वर्ग पहुंचना चाहता है, संत बनना चाहते हैं, तो आज के दिन आपके लिए है। और प्रभु कहते हैं कि हमें कैसे संत बनना चाहिए। प्रभु कहते हैं कि हमें कैसे संत बन सकते हैं। आज के सुसमाचार में आइए हम ध्यान से सुनेंगे और इसके द्वारा प्रभु हमें रास्ता बताते हैं कि एक रोड मैप दिखाते हैं एक संत बनने के लिए और संत बनकर जीवन जीने के लिए और प्रभु यीशु के साथ स्वर्ग में आनंद जीवन का अनुभव लेने के लिए। आइए हम इस पवित्र सुसमाचार को ध्यान से सुने। संत मत्ती के सुसमाचार अध्याय पाँच पद संख्या एक से बारह तक। ईसा ये विशाल जनसमूह देखकर पहाड़ी पर चढ़े और बैठ गए। उनके शिष्य उनके पास आए और वे ये कहते हुए उन्हें शिक्षा देने लगे, धन्य है वे जो अपने को दीनहीन समझते हैं, स्वर्ग राज्य उन्हीं का है। धन्य है वे जो नम्र है, उन्हें प्रतिज्ञा देश प्राप्त होगा। धन्य है वे जो शोक करते हैं, उन्हें सांत्वना मिलेगी। धन्य है वे जो धार्मिकता के भूखे और प्यासे हैं, वे तृप्त किए जाएंगे। धन्य है वे जो दयालु हैं, उन पर दया की जाएगी। धन्य है वे जिनका हृदय निर्मल है, वे ईश्वर के दर्शन करेंगे। धन्य है वे जो मेल कराते हैं, ईश्वर के पुत्र कहलाएंगे। धन्य है वे जो धार्मिकता के कारण अत्याचार सहते हैं, स्वर्ग राज्य उन्हीं का है। धन्य हो तुम जब लोग मेरे कारण तुम्हारा अपमान करते हैं, तुम पर अत्याचार करते और तरह तरह के झूठे दोष लगाते हैं। खुश हो और आनंद खुश हो और आनंद मनाओ, स्वर्ग में तुम्हें महान पुरस्कार प्राप्त होगा। तुम्हारे पहले के नबियों पर भी उन्होंने इसी तरह अत्याचार किया। क्रिस्त में मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज पूरी कलीसिया सभी संतों का त्योहार मना रही है और इस संतों के त्योहार मनाते हुए माता कलीसिया हमें बहुत सारी बातें बताती है, जैसे हमें ये संतों की मध्यस्थता क्यों मांगना चाहिए। सबसे पहली बात यही कि उन लोग धन्य है, मतलब प्रभु यीशु के साथ जीवन बिताते हैं। और ये नहीं समझना कि उन लोग संत इस दुनिया में है, नहीं, बल्कि उन लोग संत तब बनते हैं जब प्रभु यीशु के पास जाकर स्वर्ग में आनंद जीवन का अनुभव लेते हैं।
हम विशेष रूप से नया विधान में इस संतों के बारे में बहुत कुछ देखते हैं, जैसे प्रकाशना ग्रंथ अध्याय सात पर संख्या नौ से दस। इसके बाद मैंने सभी राष्ट्रों, वंशों, प्रजातियों और भाषाओं का एक ऐसा विशाल जनसमूह देखा जिसकी गिनती कोई भी नहीं कर सकता। वे उजले वस्त्र पहने तथा हाथ में खजूर की डालियां लिए सिंहासन तथा मेमने के सामने खड़े थे और ऊंचे स्वर से पुकार पुकार कर कह रहे थे, सिंहासन पर विराजमान हमारे ईश्वर और मेमने की जय। जो प्रभु यीशु के इस पवित्र वचन पर मनन चिंतन करते हुए अपने जीवन को पवित्र रखते हुए इन लोगों ने एक संत का पद ग्रहण किया था। ये नम्र थे, दयालु थे और दूसरे लोगों को प्रभु के पास लाने के लिए कोशिश करते थे। बहुत सारे दुख तकलीफों को झेला, लेकिन वे हमेशा प्रभु के साथ थे। और हमें इस संतों का मध्यस्थता क्यों मांगना है? बहुत सारे भाई बहन लोग हमसे पूछते हैं, आप लोग संतों की मध्यस्थता क्यों मांगते हैं, क्या इनकी मूर्ति पूजा कर रहे हैं? लेकिन नहीं, हम इनके संरक्षण का सहारा लेकर प्रभु यीशु तक पहुंचने के लिए कोशिश करते हैं। इब्रानियों के नाम लिखे पत्र अध्याय बारह पर संख्या एक में हम पढ़ते हैं, जब विश्वास के साक्षी इतनी बड़ी संख्या में हमारे चारों ओर विद्यमान है तो हम हर प्रकार की बाधा दूर करके अपने को उलझाने वाले पाप को छोड़कर और ईसा पर अपनी दृष्टि लगाकर धैर्य के साथ उस दौड़ में आगे बढ़ते जाए जिसमें हमारा नाम लिखा गया है। प्रकाशना ग्रंथ अध्याय पांच प्रसंगी आठ में हम पढ़ते हैं, जब मेमना पुस्तक ले चुका तो चार प्राणी तथा चौबीस वयोवृद्ध मेमने के सामने गिर पड़े। प्रत्येक वयोवृद्ध के हाथ में वीणा थी और धूप से भरे स्वर्ण पात्र भी। वे संतों की प्रार्थनाएं हैं। तो हमारी प्रार्थना को प्रभु यीशु तक ले जाने वाले इन संतों की मध्यस्थता लेना बहुत जरूरी है, ताकि हम हमारे पापों से मुक्त होकर प्रभु यीशु की आराधना करते हुए, उनकी महिमा गाते हुए जीवन में आगे बढ़ सके। संत याकूब अध्याय पांच पर संख्या सोलह में हमें बताते हैं, इसलिए आप लोग एक दूसरे के सामने अपने अपने पाप स्वीकार करें और एक दूसरे के लिए प्रार्थना करें, जिससे आप स्वस्थ हो जाए। धर्मात्मा की भक्तिमय प्रार्थना बहुत प्रभावशाली होती है। अगर जब हम इंसान एक दूसरों के लिए प्रार्थना करते हैं तो क्यों इन संत लोग जो अपने जीवन में पवित्रता के जीवन बिताते हुए प्रभु यीशु के पास चले गए, इन लोग जब हमारे लिए प्रार्थना करते तो कितनी अच्छी बात है। आइए हम इन संतों के मदद मांगे और हमारे जीवन में भी ये संत का जीवन जीते हुए प्रभु यीशु के साथ समय बिताते हुए स्वर्ग पहुंचने के लिए हम कोशिश करें। हम इन संतों का अनुसरण करते हुए स्वर्ग में महानता प्राप्त करने के लिए प्रयास करते रहने की कृपा मांगे और अब से अपने आप को स्वर्ग में संतों की संगति में प्रभु की महिमा गाने के योग्य बनाए।